Hello everyone, welcome to bestech YouTube channel. इस वीडियो में बात करने वाला हूं एक नए मज़ेदार ट्रिक के बारे में जो कि आपने शायद ही यूज़ की होगी। ये भी Excel शीट में लॉकिंग के बारे में है। यहाँ पर ऑलरेडी कुछ मैंने Excel शीट में डाटा तैयार किया हुआ है, बट यहाँ पर कुछ formulas लिखे हुए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ फार्मूला लगा हुआ है। अगर आप चाहते हो कि ये फार्मूला कोई चेंज ना करे या फिर कोई ऐसा फार्मूला लगा हुआ है डाटा में जो कि चेंज होने पर आपका पूरा का पूरा डाटा ख़राब हो सकता है, तो उसकी प्रोटेक्शन के लिए आप क्या कर सकते हो। होता क्या है कि जनरली हम जब शीट किसी के साथ लॉक वाली शेयर करते हैं ना, तो उसके माइंड में पहले ही डाउट आ जाता है कि इसमें कुछ है। अगर हम एक पर्टिकुलर फॉर्मूले को ही लॉक कर दें तो उसके माइंड में डाउट ही नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि उसके माइंड में ये आएगा बात कि हाँ, उस बंदे ने काम किया है और उसकी प्रोटेक्शन के लिए वो प्रोटेक्शन password या फिर जो भी उसने सेट किया हुआ है। इससे होगा क्या? होगा ये कि आपके जो डाटा है वो भी सेफ रहेगा और साथ ही साथ आपकी कहीं बात भी नहीं बिगड़ेगी। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर अलग अलग फॉर्मूले मैंने लगाए हुए हैं, बट मुझे अब इस डाटा को अगर शेयर करना हो और वो किसी भी तरह के डाटा को छेड़ सकता है, है ना, क्योंकि प्रोटेक्शन तो होगी नहीं, बिना प्रोटेक्शन के मैं शेयर करने वाला हूँ। तो क्या ऐसा करूँ जिससे ये formula ही सेव हो जाए, यानी कि इसको ही प्रोटेक्ट कर लें। तो उसके लिए क्या करना है, सिंपली यहाँ पर आपने जो ये कॉर्नर वाला सेल का निशान है, सिंपली इस पर क्लिक करना है, जिससे पूरी शीट सिलेक्ट हो जाएगी, या फिर कंट्रोल ए प्रेस कर देना है जिससे पूरा का पूरी शीट सिलेक्ट हो जाए। शीट सिलेक्ट होने के बाद कहीं भी राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद फॉर्मेट सेल पे चले जाना है। यहाँ से आपको प्रोटेक्शन में जाना है। प्रोटेक्शन के कॉलम में लॉक का ऑप्शन टिक होगा, इसको हटा देना है। जैसे ही आप हटा दोगे इसके बाद ओके प्रेस कर देना है। अब ये लॉक का प्रोटेक्शन जो था इसमें बाय डिफॉल्ट सेटिंग, वो अब पूरी शीट से हट गई है। अब हम बात कर लेते हैं कि इसको अब प्रोटेक्ट कैसे करना है। सेल्स को सिलेक्ट करना है, हमने सिलेक्ट कर लिया जिनमें formula लगा हुआ है, ताकि वो formula को कोई छेड़ ना सके ना चेंज कर सके। अगर कहीं और भी formula हो लगा हो और आपसे सिलेक्ट ना हो रहा हो तो क्या करना है, कंट्रोल प्लस करके रखना है और सिंपली उस सेल को सिलेक्ट कर लेना है, जिससे वो भी सारे के सारे सेल सिलेक्ट हो जाएंगे। अब क्या करना है, राइट क्लिक करना है। यहाँ से फिर से हमें फॉर्मेट पे जाना है। फॉर्मेट का ऑप्शन यहाँ पर आ नहीं रहा, ये रहा फॉर्मेट सेल। फॉर्मेट सेल में जाकर प्रोटेक्शन पर जाकर फिर इस पर लॉक पर क्लिक करके ओके प्रेस कर देना है। अब ये जितने भी हमने सेल सेलेक्ट किए ये सारे के सारे अब प्रोटेक्टेड है, यानी कि इन पर लॉक लगाया जा सकता है। पूरी शीट पर अब लॉक नहीं लगेगा क्योंकि हमने वहाँ से प्रोटेक्शन हटा दिया, अनचेक कर दिया। अब हमने जो सेल सेलेक्ट किए थे सिर्फ उन पर ही लॉक लगेगा। अब सिंपली क्या करना है, होम टैब में वर्कशीट या फिर फॉर्मेट का ऑप्शन मिल जाएगा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में, उस पर जाकर आपने क्या करना है, प्रोटेक्ट शीट यानी कि password लगाना है। यहाँ पर आपको by default select locked cells और सिलेक्ट अनलॉक्ड सेल्स दोनों का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपने सिंपली वन टू थ्री मैं डाल रहा हूँ, one two three, okay press करता हूँ। अब मैं इसको चाहूँ तो चेंज ही नहीं कर सकता, जो मर्जी हो जाए। अब कोई भी मतलब जिसके साथ भी मैं शेयर करूँगा ना ये फाइल, वो इसके फॉर्मूला को अब चेंज ही नहीं कर पाएगा। यहाँ पर टोटल लगा हुआ है तो टोटल भी उससे चेंज नहीं होगा। करना क्या होगा उसको चेंज करने के लिए, सिंपली यहाँ से उसको डाटा सेलेक्ट करना है, वर्कशीट में जाना है, अनप्रोटेक्ट शीट पर जाकर उसको password लगाना पड़ेगा। जब वो password लगाएगा उसके बाद ही वो इस फॉर्मूले को चेंज कर पाएगा। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। और भी ऐसे मज़ेदार वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें।